छाम्धी वूर के समाज के सामने ये दर्शायाया चाहें कि जब एक ϊड़त अग्याnisse अपीद आए Canada क्यों की है मुझे ऐसा क्यों रगता है कि अद्याय मिलता है बारणा घ्रसाया चाहें कि फ़्ना कुछ त्राक प्रेशत की है। और मैं ये भी बताना चाहती हूँ कि हाली में छबिस तारिकों में वारत साथ जी ठापर जी से विली थी, ये मुझे क्यों करना पड़ा, मुझे क्या प्रॉब्लम है कि मैं फुरा शेयर करना चाहती हूँ. मैं यहाँ कहना चाहती हूँ कि और एक जननी है, वो जनब देती है, और सुसाइटी की फांडेशन है, और जिस समाज में और का सम्माद नहीं होता, उसकी उठाई कोई आवास का सम्माद नहीं होता, वो समाज प्रगती की और अग्रसर नहीं हो सकता. जो आग्री दूसरों की बेहन बेटियों की इज़त के साथ खिलवार करता है, शोशन करता है, वो समाज के नाम पर कलंग है, जो और के शरीर से उसके विश्वास का और उसकी आग्मा का बरतकार करता है, ऐसे दरिंदे को कड़ी से कड़ी सजाब बिनी चाहिए, ताकि हर औ पूशन करने वाले आदमी को सड़क पर घूनने की खुली चूट दी जाती है, एंटिसिपेटरी बेल दी जाती है, तो ये पूरे समाज का बलातकार है, आज में 22 जुलाई 2004 से आज तक की सुफर के बारे में आपकी सामने नंगा सच रखना चाहती हूँ, मैंने F.I.R. पूश्ता कैसे बलातकार में बताएं, ये पूप फिल्मी बलातकार नहीं जिसमें कपरेट पाड़े जाते हैं, बल्कि मुझे जरा के, ठंका के, शारेरिक संबंद जारे रखने को जबर्दस्ती मजबूर किया गया और ये कानूनी तोर पर बलातकार है, F.I.R. की कापी मे आपको देती हूं, 23 जुलाई को नॉन बेलेबल यानि जिसमें बेल कताई नहीं मिलती, ऐसे वारिक पर भंडार करो अंतरिक जमानत मिली, ये अंतरिक जमानत की कॉपी है, जस्टिस वाचा ने ये लिखा है कि पुलिस केस की रिपोर्ट लिकें की नहीं पहुंची, चार दिन की अंतरिक जमानत मिल रही है, भारत वर्ष में शायद ये पहला ऐसा बलातकार का केस होगा, जिसमें बलातकारी को अंतरिक जमानत मिली, यानि कि जो अरेस्ट 22 या 23 तारिक को हो जाना चाहिए था, वो 23 तारिक को इसलिए नहीं हो पाया, कि जो रिपोर्ट थी, जो पुलिस के पास दर्ज थी, वो कोण तक पहुची ही नहीं, जिस्टिस वाजा के सामने रखी ही नहीं गए, अंतरिक जमानत पर आजाद भंडाकर ने, मुझे दिये वादे के मताबिक, मीडिया को गुम रहा करना शुरू किया, मुझे पे लांचन लगाए और मानहानी क पहले तो ये कहा कि मैं उसको ब्लैक्मेल कर रही हूँ, जब कि सच ये है कि आडियो टेप पर वो मुझे कह रहा है कि एक प्रडूसर को ढून कर रहा हो, जो उसे 80 लाग रुपे दे, मुझे तो ऐसा प्रदीत हो रहा है कि वो मुझे ब्लैक्मेल कर रहा था, इसी टेप में वो ये भी कहता है कि बिना शोशर के तो वो किसी दरगी को काम देता ही नहीं फिल्म में काम देने और शोशर के मिश्रर में वो विश्वास रगता है वो ही कहता है कि ऐसा तो होता ही है Work in pleasure, go together इसी के एकलिस आदमी ने एक सुहिन खान को भी जत्ता के सावने खड़ा कर दिया मैं आपको ये बता दूँ जो मुझे हाली में पता चला है कि सुहिन खान प्रिया राजबंच की हत्या के समय उसका boyfriend था वो अपने से बड़ी उमर की ओड़ों के साथ संबन रखता है जो दौनत मन्ध है प्रिया राजबंच हत्या के ट्रायल में वो एक सस्पेक्ट था जोंकि उसके अंडर वर्डिंग्स बताई गए थे इसके अलावा प्रायम राजबंच प्रॉपर्ड मार्फिट ने उसकी तहकीकार की थी पिछले साल कि वो भारत की खिलाब में आतक वाग्यों को पना देता है और उनको शक्त था कि उसका हाथ था अभी नीत्री सिम्रण की बहन मोनत की खुदखुशी में उनको ये भी शक्ता कि उसका हाथ शिरीम मिस्री एक अलबुड़ी औरत के पिछले साल भी खुदखुशी हो आप भी बताए कि ऐसे आत्मी को कोई लड़की ब्लैक में कैसे कर सकती है लेकिन जज़ को गुमरहा करने के लिए ऐसा दर्शाया गया मेरे पास तो एक अगस को पहुंचा लिए पहले की ज़स्टिस वाचा के सामने 27 जुलाई को समिट का दिया था अब इसका अर्फ क्या इस लीगल नोटिस का अब मैं लिए उतर दिया है सुरिट खान को कि मैं बहुत रशे खांदान को विलॉग करती हूँ मेरे पिता पॉर्ट सर्विस दे हैं मेरे हाली में यारी रोड में बारवाज 2004 को अपना फ्लैच खरीदा है सुहेर ने फ्लैच खरीदने की बाद ये कहा कि वो तहिश में विश्वास लगता है 24 सेंचरी में भी निशा शर्मा जैसी लड़कों की बाद वो ये कहता है कि तहिश में विश्वास लगता है और तभी शादी करेगा जब मैं अपना फ्लैच उसके नाम करता हूँ मेरे नगावने पर उसने कहा कि वो उसी रट्की से शादी करेगा जो उसी 10-12 लाग उबे तहिश में लेगी मैंने लिखा है कि मुझे शोहत फरीजने की ज़रूरत नहीं है और वो एक्स्टरणी म्यूजिक इरेक्टर है जिसकी कोई कमाई नहीं है और जो अपनी माँ और भाई पनिलबात है ये अजीब लीगल लोटिस और एक्शन्स भाई वीख होने के कारण है क्योंकि दीवी के माधियब से ये देख के कि मैं पंदार्कर के खिलाब एर्फाया दर्श किया है उसे लगा कि अभगली बारी उसकी है मैंने इस हत में अफसुन जाहिब किया है कि ऐसे आदरी को मैंने अपना दोस्त अप्रेवी सब्चा और मुझे उसे शादी में बिल्कुल कोई दिल्चस्पी नहीं है खेर केस पे दुबारा आते हैं 29 चुलाइकों पंदार्कर के वकील ने जजज के सामने कहा कि मैंने संदीव रोणा नामक फोटोग्राफर को भी ब्लैक मेल करने की खुशिश की थी ये बिबुनियान आरूम लगाया गया जजज को गुम्रह करने के लिए संदीव रोणा ने बंदार्कर के कहने पर उसका गलत समर्थन किया जबकि उसके पास कोई भी ब्लैक मेल का संगूत नहीं था यानि भटार्कर की सहाइता के लिए नकली एविडेंस पेश किया गया 26 अगस को मैंने ये मानखानी का नोटिस मैंने भीजा है क्योंकि उसने नाजोंग वक्त पर लांचन लगा कर मेरी मानखानी की और एंटिसिपेंट्री बेल गेरिक को अलग वोड़ दिया और जनता की नजोरों में एक सताइब हुई और उखलत दिखाने की चिश्ठा थी और ये भी बेगुनियाद अपाफ मिलाई अपनी सिस्थी पपरिसिटी के लिए कि उसने मेरा पोट्पोलियो किया है जबके मेरा पोट्पोलियो नामी फोटोग्रापस गौतम राजिंदेर शोचाईश सेज ने किया है मैरिशन मुझे पैसे में नहीं मामदी में दिर्चस्पी है क्योंकि इस तरह तो औरत पर कोई भी आथमी आरोग बना सकता है जब उसके पास कोई प्रूप भी नहीं है वो इस तरह से किसी के मालहानी कैसे कर सकता है आप ही मुझे पताएए पंडारगर को भीजे गए लीगर लोटिस की जो इतनी चर्चा हुई है वो लीगर लोटिस को इसको दिया था उनको उस लोटिस से कोई भी आपती नहीं हुई और हुणने बनाता का F.I.R. दर्च किया उसमें यह नहीं लिखा था दिक हो आप भी जानते हैं कि कोई भी दिरेक्टर एप्रोडूसर एक लड़की को 48 गंटे के अबदर तो साइन नहीं कर सकता हम यह नहीं चांदे थी कि गल्भों पड़े होकर वो यह बोड़े कि इनमें पांचीन फिल्म में आपको लिने वालता लिखोड में आपके पीछे जाने की सजा हुई थी जस्टिस आरल अगर्वार ने अपने 1976 के बैसले में कहा था कि उसके पिताई एक एंटी नैशनल और एंटी सोचल एलेमेंट है और अगर्डाकर के घर में किस तरह की भाई जानी है माननीय अबर सिंग जी ने कहा थाभी से साथ एशन एज के मुख्य प्रश्ट पर कि अगर्डाकर एक फ्रॉड चीज़ काग हो जाता है मैं हर औरत से बिंती कर्पी हूँ अगर आपका बनाकार हो या शोशन हो तो आप प्रोई बिश्वास नहीं है जो हर बारा घंटे बाद अपनी बात बदलता है दो आदमियों को लीडर नोटिस भीजने का मंदब यही है कि दोड़ों आदमियों ने गलत बियावार किया है मेरी प्रत्रती है कि अब मैं नाइजिन में दील में भीगाओ है जिसके डाइटर बियार इशारा है जिनोंने पहले रीडा गॉय पर विलबावी, सारे का लिखाना सुर्तान, शत्रुगत सिना, विजे अरोना कि मुझे अपना चेहरा चुपाना चाहिए अगर किसी भी चैनल पर या कहीं पर भी चेहरा चुपा के कुछ दिखाया गया है तो वो एक अगलत चीज़ की रही है ये सारे मेरे सर्टिफिकेट्स हैं जो मुझे इसकिए पेश करने पढ़ रही है कि एक बहुत ही मांगी अख़ार में मेरे क्रिवेंशन्स पर भी शक्त जाहिर किया गया था वरना मुझे पिल्कुल भी तो जरूरत नहीं है जनता कि ये जरूर कहा था कि मैं समाज सिवा करना चाहती हूँ लेकि मैस्पिल में इंडस्ट्री और मॉडलिंग, एक्टिंग और कॉंपेरिंग कभी नहीं छोड़ोगी इंडस्ट्री एक खुब सुरच जगा है यहां क्रियेटिस सचे पुदारी है मेंगी प्रॉड्ब्र कीवर भणारकर से जो के सामने जाना हर पत्रकार और चैनल का उपर्स है और आपकी करनम में और रिपोर्टिंग में वह शक्ती है जो समाज में अवश्य चागरती लासकती है यह जिसका फैस्टा और जिसमें पांच डिर्ट के अंदर होता है यहां पे 27 तारी से लेके 20 तारी सब्वा है और अंद में बहुती समाज के साथ एंटिस्पिट्री बेंदी चाहिए है और जो में सबूत है जो उतिस दिर्णे कीजिए कि क्या सिस्टर में समाज में एक उर्ट को न्याय मिलता है क्या ये सही है? क्या एक उर्ट को याय मामने के लिए खड़ा होना चाहिए?